हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम लोग मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन सॉल्व करना सीखेंगे। तो अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे। हाँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलेगा। चलिए इस लेक्चर को शुरू करें। मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले बेसिक कंसेप्ट आपको मालूम होना चाहिए। तो सबसे पहले हम लोग मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले कुछ बेसिक कंसेप्ट हम लोग देख लेते हैं कि इसका मैक्सिमा मिनिमा का क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपको बेसिक कंसेप्ट क्या मालूम होना चाहिए। तो हम सबसे पहले किसका बात करेंगे, बेसिक कंसेप्ट की बात करेंगे, तब जाके आप मैक्सिमा मिनिमा क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, राइट। कब मैक्सिमा होगा कब मिनिमा होगा ये बात आपको तो मालूम होना चाहिए। अगर R T minus S square greater than 0 होता है और आर की वैल्यू ग्रेटर देन 0 होता है, तो इस केस में आपका जो वैल्यू कहलाता है, क्या कहलाता है, मिनिमा कहलाता है या मिनिमम कह सकते हैं, मिनिमम कह सकते हैं, राइट। दूसरा, ये तो फर्स्ट कंडीशन हुआ। सेकेंड कंडीशन ये है कि अगर मान लीजिए let us suppose are और टी, अब आर और टी आपका minus S square greater than 0 होता है, ग्रेटर देन 0 होता है और इस बार are less than 0 हो जाता है, तो अब इस केस में क्या कहलाता है, मैक्सिमा कहलाता है, या इसको मैक्सिमम वैल्यू कह सकते हैं, मैक्सिमम, राइट। यहाँ वैल्यू लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, वैल्यू इसको कह सकते हैं, मैक्सिमम वैल्यू इसको आप बोल सकते हैं, राइट। तो इस प्रकार से आपका मैक्सिमा और मिनिमा का कंसेप्ट आपका होता है। तो इतना जो कंसेप्ट आपको हम बताएं ना, ये कंसेप्ट आपको अलग से आपको पेज में नोट कर लेना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में सॉल्व करने के लिए पूछता है, ना कि इसका कंसेप्ट। तो इतना ये कंसेप्ट होता है मैक्सिमा और मिनिमा डिसाइड करने का। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आर और एस क्या है, आर और एस यहाँ पे क्या है, तो इस बात को भी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ लिखते हैं where r is equal to जो आपका होता है del square u by del x square, right. इसका मतलब ये है कि पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है सेकेंड टाइम तक, सेकेंड डेरिवेटिव, ओके। उसके बाद t की बात करेंगे तो t जो आपका होता है डेल स्क्वायर u by आपका डेल वाई स्क्वायर, मतलब एक बार x के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करना है दो बार, उसके बाद y के रिस्पेक्ट में करना है। और यहाँ पे s की बात करोगे ना तो s जो आपका होता है del square u by del x और डेल वाई होता है। तो इस फॉर्मेट में आपका कहने का मतलब ये है कि जब भी आपका कोई इक्वेशंस दिया रहेगा मैक्सिमम मिनिमा निकालने के लिए, तो सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल हमारा जो काम होगा यहाँ पे फर्स्ट डेरिवेटिव सेकेंड डेरिवेटिव निकालना होगा x के रिस्पेक्ट में, y के रिस्पेक्ट में, फिर एक बार x के रिस्पेक्ट में, एक बार y के रिस्पेक्ट में, तब जाके आपको r और t मिल जाएगा। और वहीं पे x और y की वैल्यू आपको साथ साथ निकालते रहना पड़ेगा। जब फर्स्ट डेरिवेटिव करेंगे तो तब जाके आप फाइनली डिसाइड कर पाएंगे कि अब मैक्सिमा हो रहा है या मिनिमा हो रहा है, राइट। तो इस प्रकार से आपका ये टोटल मैक्सिमा मिनिमा का कंसेप्ट है। ओके, तो चलिए अब हम लोग फाइनली क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो ये बेसिक कंसेप्ट अपना पहले पेज में कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एक मैक्सिमा मिनिमा का। हम लोग क्वेश्चन है determine the point where the function आपका दिया हुआ है x cube plus y cube is equal to 3axy has maxima and minima। आपको बताना है कि मैक्सिमा मिनिमा होगा और कौन सा पॉइंट पे होगा वो भी आपको डिटरमाइन करना है, पॉइंट भी डिटरमाइन करना है। तो पॉइंट हम लोग डिटरमाइन करना, जनरली कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसा होगा कि आपको पहले से एडवांस में पॉइंट दिया रहेगा तो पॉइंट आपको निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगा। तो आगे हम लोग सॉल्व करते रहेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कहाँ पे पॉइंट हम निकालेंगे, कहाँ पे पॉइंट नहीं निकालेंगे, राइट। तो सबसे पहले यहाँ पे हम गिवन लिखते हैं। तो गिवन जो आपका इक्वेशन एक दे रखा है x cube plus y cube is equal to 3axy दे रखा है। नाउ इसको आपको लेट करना है u is equal to तो 3xy plus y cube जब इक्वल टू की साइड लेके आएगा तो 3axy आपको इस प्रकार से मान लेना है। उसके बाद पार्शियली आपको डिफ्रेंशिएट करना है, एक बार x के रिस्पेक्ट में इसको हम लोग डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे u को अगर आप x के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंशिएट करते तो यहाँ क्या आ जाएगा, x square आ जाएगा, ये आपका प्लस 0 आ जाएगा, माइनस ये क्या आ जाएगा, ay आ जाएगा, राइट, इतना हो जाएगा। तब इसको आप इस प्रकार से लिख सकते हो, इसको आप इस प्रकार से लिख सकते हो del u by del x is equal to 3x square minus 3ay। अब इतना के जीरो लिखकर आप इस प्रकार से लिख सकते हो, कैसे, देखिए इसको अगर जीरो लिखोगे क्या लिखोगे, x square minus 3ay is equal to 0, right, क्योंकि फंक्शन को आप लिख सकते हैं इस प्रकार से। जब इसको ऐसा करोगे तो x square is equal to 3ay, okay, ये 3 3 कट जाएगा तो यहाँ पे आ जाएगा x square is equal to ay आ जाएगा। इक्वेशन इसको फर्स्ट मान लीजिए, आगे हमको पॉइंट निकालने में हेल्प करेगा, राइट। अब इसी को आप निकाल दीजिए, सेकेंड टाइम भी निकाल लीजिए क्योंकि हमको सेकेंड टाइम भी निकालना है। तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर, राइट। जब इसको सेकेंड टाइम निकालेंगे तो टोटली जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा 6x बचेगा, एक्स स्क्वायर तो 6x हम लोग पार्शियल डेरिवेटिव होगा। और आपको मालूम था कि ये जो सेकेंड डेरिवेटिव होता है ये r इतना बराबर r बराबर होता है, तो इसको r बराबर भी लगे हाथ यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं। उसके बाद हम लोग अगेन हम क्या करेंगे, अगेन हम इसको अब y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे पार्शियली, तो del u by del y is equal to क्या आ जाएगा, ये तो आपका जीरो आ जाएगा प्लस 3y square minus आ जाएगा आपका 3ax आ जाएगा, राइट, इतना आ जाएगा। इसको आप लिख सकते हैं del u by del y is equal to आपका आ जाएगा 3y square minus 3x आ जाएगा, राइट। अब इसको आप लिख सकते हैं, अब इसको आप क्या लिख सकते हैं, इसको इस फॉर्मेट में लिख सकते हैं 3y square minus 3ax is equal to 0 लिख सकते हैं, 3y square is equal to 3ax लिख सकते हैं। ये 3 3 कट जाएगा तो y square is equal to आपका ax आ जाएगा। इक्वेशन आप इसको सेकेंड मान लीजिए। अब लगे हाथ यहीं पे इसको आप सेकेंड डेरिवेटिव भी कर लीजिए, क्योंकि हमको सेकेंड डेरिवेटिव निकालना है। तो यहाँ पे सेकेंड डेरिवेटिव आपका आ जाएगा del u by del y, यहाँ पे आ जाएगा del y square आ जाएगा is equal to, जब इसको डिफरेंशिएट करोगे तो 6y आ जाएगा, यही किसके बराबर हो जाएगा, ये आपका t बराबर हो जाएगा, x बराबर तो x y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना होगा ना, तो यहाँ पे ये आ गया। अब यहाँ पे लिख दीजिए from first and second, right, क्योंकि यहाँ पे जो हम करने जा रहे हैं फर्स्ट फ्रॉम एक फर्स्ट एंड सेकेंड। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो फर्स्ट इक्वेशन ये था, यहाँ पे first equation x square is equal to a y है, राइट। या तो आप वाई स्क्वायर के यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए या तो एक्स स्क्वायर की वैल्यू पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे एक काम करते हैं, यहाँ पे हम एक काम करते हैं, यहाँ पे इसको इधर स्क्वायर की फॉर्म में डालते हैं और यहाँ पे हम पुट कर लेते हैं, राइट। तो यहाँ पे इस प्रकार से आप कर सकते हो, फ्रॉम ये इसका करोगे तो ए एक्स आ जाएगा, इसको उधर भेजोगे तो y बराबर अंडर रूट ए एक्स आ जाएगा, right, under root a x आ जाएगा। यहाँ पे प्लस माइनस हम लोग काउंट नहीं करेंगे। उसके बाद यहाँ पे इसमें आप पुट कर दीजिए, तो यहाँ पुट करेंगे ना तो आप एक्स स्क्वायर आपका आ जाएगा plus a under root a x आ जाएगा, राइट, इतना आ जाएगा। अब यहाँ पे ना बोथ साइड आप स्क्वायर करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा आपका x to power 4 a square into a x आ जाएगा, राइट। जब यहाँ पे इस फॉर्मेट में करोगे, हम इधर सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, जब इस फॉर्मेट में करोगे तो एक्स स्क्वायर, अब इसको इधर लेके आ जाओ, माइनस ए क्यू आ जाएगा और एक्स आ जाएगा, राइट, इतना आ जाएगा। और सॉरी यहाँ पे ये ऐसा है, राइट, is equal to 0 आ जाएगा। यहाँ पे एक्स क्यू अगर कॉमन ले लेते हो, यहाँ पे सॉरी एक्स कॉमन लेते हो आप, एक्स कॉमन लेते हो तो x cube minus a cube बचेगा is equal to 0। तो एक रूट तो यहाँ पे आया एक्स बराबर 0 आ गया। सेकेंड रूट जो यहाँ पे आएगा आपका x cube is equal to a cube आ जाएगा, राइट। यानी मीन्स that इसको हम बोल सकते हैं इतना बराबर ए बोल सकते हैं, एक्स बराबर ए बोल सकते हैं। तो अगला जो रूट अगर सेकेंड इक्वेशन में आप अगर पुट करोगे ना, सेकेंड इक्वेशन अगर पुट करोगे, एक्स की वैल्यू पुट करोगे तो यहाँ पे y is equal to भी a आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, एक जीरो भी आएगा, एक जीरो भी आएगा, y is equal to a आ जाएगा। कैसे आएगा, यहाँ पुट करते हैं स्क्वायर, तो बहुत सारे स्क्वायर है तो स्क्वायर स्क्वायर कट जाएगा, या वो उस साइड रूट लेके जाओगे तो भी आपका a मिल जाएगा, राइट। और एक यहाँ पे जीरो है, जीरो पुट करोगे तो आपको जीरो, एक y is equal to 0 आ जाएगा, तो हम जीरो को हम लोग यहाँ पे काउंट करके नहीं चलेंगे। तो फाइनली जो आपको पॉइंट यहाँ पे मिला एक्स वाई के पॉइंट जो हम कहेंगे ए ए मिला है, ए पॉइंट मिला है हमें, और 0 0 पॉइंट मिला है, और आपका 0 0 पॉइंट मिला है, राइट, 0 0 पॉइंट मिला है। अब यहाँ तक हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं। अब हम लोग फाइनली एक बार और x और y के रिस्पेक्ट में जिसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, उसके बाद हमारा काम हो जाएगा। तो इसको नोट कीजिए, फिर आगे तक। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग आगे सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो एक बार और हमको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा del u by del x, इस फॉर्मेट में करेगा, डायरेक्ट यहीं से हम उठा लेते हैं ना, यहाँ पे हम कर चुके हैं, I think हमारा वो मिट चुका है। तो ये हमारा है, यहाँ पे डायरेक्ट यहीं से हम उठा लेते हैं। तो हमारा इसको डिफ्रेंशिएट किए थे तो क्या आया था, x square sorry 3x square minus हमारा आया था 3ay आया था। जब इसको आप y के रिस्पेक्ट में अगर आप डिफ्रेंशिएट करोगे del square u by del x और डेल y की फॉर्म में इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो y के रिस्पेक्ट में करोगे तो 0 आ जाएगा, माइनस ये क्या आ जाएगा आपका a आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे जो फॉर्मेट आपका बन रहा है ना, del u by del x y आ रहा है आपका -3 आ रहा है, 3 -3a आ रहा है, राइट। ये जो आया है आपका, ये आया है आपका एस बराबर आया है। अब फाइनली जो हमारा r था, फाइनली यहाँ पे लिखेंगे हमारा जो r और t और s को हमको कंपेयर करना है कि कितना क्या आया है। तो फाइनली यहाँ पे देख रहे हैं कि r बराबर हमारा जो है, इसी में पहले हम पुट कर रहे थे a बराबर, तो ये हमारा आया है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, हमें तो आगे पुट करना ही नहीं, कोई पॉइंट ही हमारा इसके लिए बना है। अब जीरो के लिए तो बना ही नहीं, यहाँ पे वेरिएबल तो आया नहीं है, तो जीरो के लिए मैक्सिमम मिनिमम तो वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कर ही नहीं सकते। तो ये पॉइंट तो आपका गया। अब ये पॉइंट बचा है तो यहाँ पे r बराबर जो आया है, सिंस r बराबर 6 आया है, 6x आया है, इसका मतलब 6a। अब इसमें हमको क्या देखना होगा, अगर ये ग्रेटर देन और लेस देन होगा तो ही हमको देखना है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि r बराबर जो आया है ना आपका, ये r बराबर हमारा r बराबर आ गया। अब यहाँ पे t बराबर हम निकालना स्टार्ट करते हैं। T बराबर हमारा क्या देख रहे हैं कि t बराबर जो हमारा आया है, t बराबर 6y आया है, तो यहाँ पे 6a आ जाएगा। अब यहाँ पे जो हम कंपेयर करते हैं, सबसे पहले तो हम r t निकालते हैं ना, सबसे पहले यहाँ पे हम लोग r और t निकालते हैं, माइनस एक्स स्क्वायर निकालते हैं और हम देखते हैं कि ये कितना बराबर क्या आया है। तो यहाँ पे इसको हम मिटाते हैं और उसके बाद हम लोग आगे सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। अब इसमें देखिए r बराबर क्या आया, r बराबर हमारा आया है 3a और t बराबर हमारा आया है, t बराबर सॉरी यहाँ पे r बराबर हमारा आया है 6a और यहाँ पे हमारा आया है t बराबर 6a minus s बराबर आया है 3a square, right, इतना आया है। जब इसको आप कैलकुलेट करोगे, तो 36a square और माइनस आपका आ जाएगा क्या, यहाँ पे माइनस है तो माइनस आ जाएगा, तो माइनस हमारा आ जाएगा 9a square. जब इसमें से ये घटाओगे तो आ जाएगा क्या आ जाएगा, 27 आ जाएगा, 27a। अब ये 27a जो आया है ये 0 से बड़ा है या छोटा है? तो 0 से बड़ा है, 0 से हमारा ये क्या है, यह बड़ा है। अब r का हम देखते हैं तो r का जो वैल्यू है ना, r का वैल्यू है 6a। हमारा r ही देखना होता है ना, तो r की वैल्यू 6a है, तो ये भी देख रहे हैं कि 0 से बड़ा है। जब इस केस में अगर आपका दोनों केस में अगर बड़ा होता है ना, तो इस केस में हम लोग क्या बोलते हैं, hence given functions is, या फंक्शन लिख दीजिए, function is minima values at point किसके बराबर पे, तो हमारा ए पॉइंट पे आया है। ओके, तो इस प्रकार से हमारा ये मिनिमा वैल्यू हो जाता है। तो I hope यहाँ तक आपको मैक्सिमा मिनिमा आपको निकालना सीख गए होंगे। तो हम हाँ मैक्सिमा मिनिमा निकालने के सबसे पहले हमको क्या पॉइंट देखना, ध्यान देना होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आपको क्वेश्चन दिया है, अगर मैक्सिमा मिनिमा निकालने के लिए बोला गया है तो उसमें देखना है कि आपको पॉइंट दिया है नहीं दिया। अगर पॉइंट दिया है तो बीच में जो आपको पॉइंट निकालने के जो हम लोग कैलकुलेशन कर रहे थे फर्स्ट सेकंड मानकर एक्स वाई की वैल्यू रखकर, वो वाली काम नहीं करना। डायरेक्ट आपको सभी को उठाना है फंक्शंस को, आपको एक्स के रिस्पेक्ट में सेकंड टाइम करना है, वाई के रिस्पेक्ट में सेकंड टाइम करना है, और आपको वहीं पे चाहो तो आप आर टी की वैल्यू पुट करके निकालते जाओ जो आपको पॉइंट दिया होगा, और उसके बाद आपको फाइनली एक्स वाई के रिस्पेक्ट में निकालना है, और उसके बाद इस इक्वेशंस में आपको पुट करना है, ये इक्वेशन में आपको पुट करना है, इक्वेशन में पुट करके फाइनली देखना है कि ग्रेटर देन या लेस देन इक्वल टू 0 आ रहा है। उस केस में आपका फंक्शन डिसाइड हो जाता है कोई मैक्सिमा है या मिनिमा है। अगर आपका पॉइंट नहीं दिया है तो पॉइंट साथ में कैलकुलेट करना है और लास्ट में इस प्रकार से आपका सोल्यूशन लेके आना है। तो कुछ क्वेश्चंस आपको क्लास नोट्स में हम दे देंगे जहां से आप प्रैक्टिस कर लेंगे और क्वेश्चन कुछ को बना लेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा किस प्रकार से क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे एग्जाम में, और एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपके आता है। ओके, तो I hope ये इसको लेक्चर्स को आप काफी इंजॉय किए होंगे। तो चलिए हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks, love you all.